राजनान्त गाउं में भारती जंतापाटी की विधानसभा इस्थर की बैठक संपन हुई इस बैठक में बिहार के बतनाहा से विधायक अनिलकुमार भी शामिल हुए विधायक अनिलकुमार ने आगामी विधानसभा चुनाओं को लेकर योजना बनाई और कारेकरताओं को ज अगार्षन किये और फिर बैठिक में शामिल हुए विधाय का निलकुमा ने कहा कि भाती जंतापाटी डोगरगढ में निश्ट रूप से जीत दर्ज करेगी भाती जंता-पाटी का एक कारिकरता देश के विकास के लिए कारिकरता है या पर भी भाती जंतापाटी रिकॉड जीत को दर्ज करेगी ही 37 चतिसगर में भी विजेपी की सरकार बनेगी किस देश का विखास कैसे हो ये देश कैसे संब्रिद हो आज हम 36 गड़ में हैं तो ये राज कैसे संब्रिद हो इसको लेकर के भारती जन्ता पार्टी के करेकरता काम कर रहे हैं डोंगर गड़ विधान सभा एक इतिहासिक जीत दर्ज करेगा और इसके साथ ही आपने कहा कि डोंगर गड़ जीतेगा तो 36 गड़ जीतेगा भारती जन्ता पार्टी डोंगर गड़ जीतेगा और 36 गड़ जीतेगा 36 गड़ में भारती जन्ता पार्टी की पूर्ण बहुमत की सरकार बनेगा